आज मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी kala jamun किस तरीके से बिल्कुल हलवाई स्टाईल kala jamun आप घर पर बना के तैयार कर सकते हो, वो भी आधे घंटे के अंदर। तो सबसे पहले आपको पनीर चाहिए। तो सबसे पहले पनीर से भी पहले आपको कोई कप या कटोरी चाहिए जिससे आप सारी चीज़ें मेज़र करोगे, नापोगे। ताज़ा पनीर है, पनीर को तोड़ करके इस तरीके से देखो हमने कटोरी में ले लिया है। तो मोटा-मोटा मान के चलिए ये आधा कप पनीर है यहाँ पे। और अब सबसे पहले हमें पनीर को बहुत ही अच्छे से मैश करना है। तो हथेली से हम इसे तब तक मैश करेंगे जब तक ये बिल्कुल चिकना ना हो जाए। आप ये काम मिक्सी के जार में भी कर सकते हो। छोटे वाले जार में डाल करके इसे थोड़ा सा पल्स मोड में चला दोगे तो ये जो है बहुत ही अच्छे से चिकना हो जाएगा पनीर। तो पनीर को खूब अच्छे से हमने कर लिया है सॉफ्ट। और अब हमें चाहिए इसमें मावा। तो एक बार आप इसे देख लो ये किस तरीके से कितना सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें khoya लेंगे। तो जितना हमने पनीर लिया है उसका चार गुना khoya लेंगे, यानी आधा कप पनीर के साथ हम, अ, दो कप khoya डालेंगे। Khoya जो आप ले रहे हो वो थोड़ा सॉफ्ट ही होना चाहिए, बहुत हार्ड ना हो। अगर फ्रिज का रखा हुआ khoya है तो आप उसे एक बार कढ़ाई में डाल करके थोड़ा सा, अ, गरम कर सकते हो, मिला सकते हो, जिससे कि वो सॉफ्ट हो जाए और अपना घी रिलीज़ कर दे। तो khoya भैंस का, गाय का कोई भी ले सकते हो आप। अब देखो ये khoya और पनीर का मिश्रण ऐसा ही हो जाना चाहिए। वन टेबल स्पून यानी एक बड़ा चम्मच इसमें रवा डाल देंगे और लगभग आधा कप के जितना ही हम डाल देंगे इसमें मैदा। अब इसमें बेकिंग पाउडर जाएगा, तो बेकिंग पाउडर इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच जाएगा। तो एक बात का ध्यान रखें कि बेकिंग सोडा नहीं डालना है, बेकिंग पाउडर ही डालना है। अगर मिश्रण ज़्यादा है तो बेकिंग पाउडर की मात्रा भी आपको थोड़ी बढ़ानी पड़ेगी। अब आप इस मैदे को और रवा को, बाकी जो, जो भी चीज़ें हमने इसमें ली हैं, इनको खूब अच्छे से मिक्स कर लो। अगर आपको लगे कि ड्राइनेस है, रूखापन है, तो पानी या दूध डाल के इसे बिल्कुल मुलायम गूंथ लो और इतना अच्छे से इसे रगड़ना है कि इसमें बिल्कुल भी गांठें ना रहें, लम्स ना रहें। अब अगर आप ऐसा करोगे, बहुत ही अच्छे से इसे मसल लोगे, तो जब आप इसके गोले बनाओगे या kala jamun बनाओगे, जब गोलियां बनाओगे तो आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, उनमें क्रैक नहीं आएगा और जो है चटकेंगे नहीं, टूटेंगे फटेंगे नहीं, बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट सॉफ्ट बनेंगे। तो अब आप एक बार चेक करके देख लो, अगर आपको लगे कि आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, क्रैक आ रहे हैं, तो थोड़ा पानी डाल करके इसे एक बार फिर से गूंद लो। और जिस तरीके से मैं यहाँ दिखा रही हूँ, देखो मैंने थोड़ा सा पानी इसमें आधा चम्मच और डाल के इसे मिला दूँगी, अच्छे से मिक्स कर दूँगी, जिससे कि ये जो डो जैसा बन के तैयार हुआ है ये चिकना बने। और अब हम इसके बहुत ही ईजिली जो है इस तरीके से आप चाहो gulab jamun भी इसी तरीके से आप बना सकते हो, उसमें पनीर नहीं डलता है बस। तो सारी गोलियां हमने बना ली हैं। अब हम चाशनी बनाएंगे। तो चाशनी बनाने के लिए हमने लिए यहाँ पे दो कप चीनी और इसमें जाएगा एक कप पानी।
एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा कर सकते हो, दो टेबल स्पून के जितना। इसमें दो से तीन हरी इलायची डाल दी हैं हमने फ्लेवर के लिए। और अब हम इस चाशनी को पका लेंगे। इसमें कोई तार नहीं चाहिए होता है, जैसे gulab jamun की बनाते हैं वैसे ही kala jamun की बनेगी। तो इसे बस आपको इतना पकाना है कि चिपचिपी हो जाए शहद जैसी। जब आप अपनी उंगलियों से चेक करोगे, बस इसमें तार नहीं आना चाहिए। जैसे यहाँ चेक कर रही हूँ ना, तो जैसे शहद चिपचिपा लगता है ना, बस वैसे ही, यानी हल्की पतली रखनी है, तभी ये अब्जॉर्ब होगी। अब हमने कढ़ाई में तेल ले लिया है। तेल का टेम्परेचर हमें चेक करना है यहाँ पर। तो तेल बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए। तो अगर ज़्यादा ठंडे में डाल दोगे तो ये भी ये फट जाएंगे, ज़्यादा गर्म में डाल दोगे तो ऊपर से काले हो जाएंगे, अंदर से कच्चे रहेंगे। मीडियम होना चाहिए। अब इसमें डाल देंगे। साथ ही ये भी ध्यान रखना है, kala jamun को फ्राई करते समय तेल की क्वांटिटी बहुत कम नहीं होनी चाहिए और इसे डायरेक्ट कलछी से मत हिलाना, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होते हैं तो ये टूट सकते हैं। बहुत हल्के हाथों से तेल को हिलाना है जिससे कि ये अपने आप ही हिलते रहेंगे। और देखो मीडियम फ्लेम में ही इन्हें पकाना है और इस तरीके से चलाते रहेंगे। थोड़ा-थोड़ा सा जो तेल है वो ऊपर डालते रहेंगे। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट kala jamun अभी यहाँ पर है वो। अभी हमें इसे काफ़ी पकाना है। तो अगर आप gulab jamun बना रहे हो तो gulab jamun का जो कलर है वो थोड़ा सा आ, इस तरीके का जो होता है, ये gulab jamun के लिए परफेक्ट कलर है। लेकिन हम बना रहे हैं kala jamun, तो kala jamun के लिए हमें इसे थोड़ा और डार्क करना होगा, तो लो फ्लेम पर ही करेंगे जिससे कि ये जले भी नहीं। अब देख रहे हो कलर बहुत अच्छा सा आ गया है। तो डायरेक्ट हम कढ़ाई से निकालेंगे और चाशनी में डाल देंगे। चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पानी जैसी पतली भी नहीं होनी चाहिए। जैसा बताया है उसी नाप से बनाओगे तो परफेक्ट kala jamun बन जाएंगे। Kala jamun के अंदर स्टफिंग की जाती है कई बार, तो आप स्टफिंग भी कर सकते हो या फिर इस तरीके से बना सकते हो। सारे kala jamun को फ्राई करके इसमें डाल देंगे और इसे हम तीन से चार घंटे के लिए छोड़ देंगे। तीन से चार घंटे बाद ये अच्छे से चाशनी को ऑब्जॉर्व कर लेंगे और यहाँ पर आपके जो kala jamun है बनके तैयार।